दो दिन की भरी गर्मी और उमस की मार झेल रहे delhi वासियों को बुधवार की भारी वारिश ने राहत तो दी, मगर जल भराव से जो आफत मिली उसका आप अंदाजा इन तस्वीरों में देखकर लगा सकते हैं। ये नजारा है जोहरीपुर प्रधानवाली गली का, जहां बरसात का पानी तो सड़कों में भरा ही, साथ ही जिस नाले से पानी को बाहर निकलना था वह नाले का पानी उल्टा लोगों के घर में आ रहा है। बदबूदार गंदे पानी से जनता को गुजरना पड़ रहा है। यह वही नाला है जिनकी सफाई delhi sarkar करती है, मगर सफाई कैसी हुई इसकी सच्चाई ये तस्वीरें खुद बयान कर रही हैं।
है जी, नाले का पानी उल्टा कॉलोनी में चल रहा है, लोट मार गया और नाले को सफाई नहीं है। ये देखिए यहाँ का हाल, घरों में दुकानों में पानी भर रहा है उल्टा नाले का ही। बारिश का जरा सी बारिश का देखो कितना बड़ा परेशानी है यहाँ।
बारिश आने से नाला फुल भर चुका है और इस नाले का पानी कॉलोनियों में जा रहा है। पूरा कूड़ा करकट सब जाम हो रहा है। सफाई बहुत दिनों से नहीं हुई। गलत बात है, यहाँ तो सफाई सालों से नहीं हुई।
ये नज़ारा है गोकुलपुरी मार्केट का, जहां पर आपको जल भराव से सड़क नजर ही नहीं आ रही होगी। लोग अंदाजे से वाहन से और पैदल निकल रहे हैं। अब इन तस्वीरों को गौर से देखिए, नदी तालाब के रूप में तब्दील ये सड़क sarkar की सच्चाई बयान कर रही है। ये तस्वीरें यमुना पार की पोस्ट कॉलोनियों में गिने जाने वाले यमुना विहार सर्विस रोड की है। इन्हें देखकर आप खुद समझ जाएंगे कि सरकारों के दावे कितने सच्चे थे।
और जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर पानी भरा हुआ है, नालों से ओवरफ्लो हो रहा है। तो जहाँ तक जो ये व्यवस्था की दिक्कत है कि नालों की प्रॉपर सफाई नहीं हुई है और न ही इनमें प्रॉपर ढाल है, जिसके कारण ये पानी जो है नालियों के द्वारा बाहर नहीं जा रहा है, वापस बैक मार रहा है। गलियों में पानी भरा हुआ है, जगह जगह रोडों पे पानी भरा हुआ है और ये हर बार साल की तरह फिर दोबारा वैसी ही व्यवस्था बनी रहती है। देखिए, ये केवल कागज़ों में जहाँ तक व्यवस्था होती है कागज़ों के अंदर ही होती है। हकीकत में अगर इनका वेरिफिकेशन किया जाए, नाले सफाई होते हैं लेकिन नाम मात्र के हो पाते हैं, प्रॉपर ढलाई नहीं होती है। नाले बन रहे हैं नए, लेकिन क्या फ़ायदा उन नालों का बनने का जो पानी पीछे से दोबारा बैक मारे।
आप जनता को बहका सकते हैं मगर भगवान को नहीं, जिसने आज कुछ ही घंटों की बारिश कर सरकारों के झूठ को उजागर कर दिया है, जिसे कहकर निगम और delhi sarkar वाहवाही लूट रही थी कि बरसात से पहले नाले साफ हो गए। दिनेश सोलंकी, tej Nigahen, delhi.